Hello student, welcome to my video. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कक्षा नौवीं विषय हिंदी दिनांक सात सितंबर 2021 के स्माइल 3.0 होमवर्क का हम यहाँ पर फुल सोल्यूशन देखने वाले हैं। तो आपको एक एक क्वेश्चन को बारीकी से समझना है और पूरा वीडियो को देखना है। तो चलिए अब हम वीडियो बनाने का तरीका शुरू करते हैं। आप इस वीडियो के लिए नीचे जो लाइक बटन दिख रहा है उस लाइक बटन को आप जरूर से दबा देना। तो यहाँ पर देखिए प्रश्न क्रमांक एक हमें दिया है, कबीर जी की रचनाओं के संग्रह के क्या नाम है। यानी कि कबीर जी ने कई सारी रचना की थी, उनका एक संग्रह है, उनके क्या क्या नाम है उनके बारे में बताना। तो देखिए इसका उत्तर है, कबीर जी की रचनाओं के संग्रह में कबीर बीजक, सुख निधन, होली अगम, शब्द, बसंत साखी और रक्त शामिल है। ये सभी कबीर जी की रचनाओं के संग्रह के नाम है। इसके बाद देखिए छात्रों, दूसरा क्वेश्चन हमें यहाँ पर दिया गया है कि कबीर जी के अनुसार हृदय का विष अमृत में कब परिवर्तित हो जाता है। हमारे दिल के अंदर, हृदय के अंदर जो भी विष होता है, जो भी कड़वापन होता है, जो भी बुराई होती है, वह अमृत यानी कि अच्छाइयाँ में कब बदल जाती है। तो इसका आंसर है कबीर जी के अनुसार हृदय का विष अमृत में तब परिवर्तित हो जाता है जब प्रेमी रूपी ईश्वर हमें मिल जाता है। हम जिसकी तपस्या करते हैं, हम जिस ईश्वर की तपस्या करते हैं, यदि हमें मिल रहा है तो हमारा जो हृदय का जो विष होता है, जो बुराई होती है, वह अच्छाइयाँ में बदल जाती है।
हेलो स्टूडेंट्स, क्या आपको English बोलने में हिचकिचाहट होती है? अपने English इंटरव्यू की तैयारी करना चाहते हो और फराटेदार English बोलना चाहते हो तो आप सबके लिए है गुड न्यूज़। डाउनलोड ऐप आप सबके लिए लाया है English स्पीकिंग कोर्स, जहां English के टॉप टीचर्स आपको एकदम बेसिक से English बोलना सिखाएंगे, वो भी हिंदी भाषा में। यानी कि आप में से अब हर एक बच्चा English बोल सकता है और साथ ही कोर्स के अंत में आपको सर्टिफिकेट दिया जाएगा। तो अभी जाइए अपने डाउनलोड ऐप पर उस कोर्स को खरीदिए और अपने अंग्रेजी बोलने के सपने को पूरा कीजिए। पूरे भारत में सबसे बढ़िया दाम और टॉप क्वालिटी का कोर्स आपको सिर्फ डाउनलोड पर मिलेगा। कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में।
देखिए प्रश्न क्रमांक तीन आपको दिया है, प्रभु के सच्चे साधक को किस प्रकार साधना करनी चाहिए। यानी कि जो भी सच्चा जो भक्त होता है उसे किस प्रकार भक्ति में लीन रहना चाहिए। तो देखिए इसका आंसर है, प्रभु के सच्चे साधक को सांप्रदायिक भेदभाव, है ना, जो धर्म से संबंधित जो भी भेदभाव होते हैं, जैसे हिंदू मुस्लिम हो गया, सिख ईसाई हो गया, है ना, सांसारिक मोह माया से दूर, सभी स्थितियों में संभाव, यानी कि जैसी भी स्थिति हो उसे जो अपने भाव है समान रखने चाहिए। जैसे कि सुख दुख हो गया, लाभ हानि हो गया, ऊंच नीच हो गया, अच्छा बुरा होगा, इनमें उसे समान रहना चाहिए। जैसे कि आपने देखा होगा कई लोग, है ना, जैसे कई लोग को जब लाभ होता है तो इतने ज़्यादा खुश होते हैं पूछो मत, और हानि होते हैं तो तब इतने ज़्यादा दुख होते हैं पूछो मत। तो इसी को कह रहा है कि सभी जो स्थितियाँ होती है उसमें हमें समान रहना चाहिए तथा निश्चल भाव से, है ना, बिना बिना लालच के भाव से साधना करनी चाहिए, तभी वह सच्चा साधक कहलाएगा। अब प्रश्न चार हमें दिया है कि कबीर जी ने असली ज्ञान किसे कहा है? तो देखिए, कबीर ने असली ज्ञानी उसे कहा है जो हिंदू मुस्लिम के पक्ष विपक्ष में न पड़कर इनसे दूर रहता है, यानी कि सांप्रदायिक भेदभाव से दूर रहता है और दोनों को समान दृष्टि से देखता है, वही असली ज्ञानी है। उसकी पहचान यही है कि किसी धर्म संप्रदाय के प्रति कट्टर नहीं होता है और प्रभु भक्ति में लीन रहता है। यही असली ज्ञानी का, यही असली ज्ञानी होता है। तो उम्मीद आप सभी को समझ में आ रहा होगा। आपको समझना है और आप इसका लिखित उत्तर भी कैसे प्राप्त कर सकते हो, चलिए मैं आपको बता देता हूँ।
स्माइल 3.0 होमवर्क का लिखित उत्तर प्राप्त करने के लिए आपको गूगल पर सर्च करना है बिना स्पेस दिए learn club by T dot blogspot dot com. इसके बाद आपके सामने हमारी वेबसाइट का इंटरफेस आ जाएगा। इसके बाद आपको ऊपर दी गई थ्री लाइन पर क्लिक करना है। इसके बाद नीचे की ओर प्लेलिस्ट खुल जाएगी। इसमें से आपको स्माइल 3.0 होमवर्क सॉल्यूशन पर क्लिक करना है। अब यहाँ से आप डेली का स्माइल 3.0 होमवर्क का सॉल्यूशन लिखित में प्राप्त कर सकते हैं।
अब देखिए लास्ट क्वेश्चन हमें यहाँ पर दिया है, कबीर जी के अनुसार व्यक्ति महान कब बन जाता है? तो उसका उत्तर है, किसी भी कुल में जन्मा व्यक्ति यदि पवित्र कर्म यानी कि पवित्र काम तथा सत्कर्म करता है, अच्छे काम करता है, तो वह ऊंचे व महान बन जाता है। इस प्रकार हमने यहाँ पर सभी प्रश्नों का उत्तर देख लिया। उम्मीद आपको वीडियो हेल्पफुल वीडियो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर ना चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले किसी नए वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।